हेलो फ्रेंड्स तो आपका अर्दिक अभिनंदन है मेरे योटूब चेनल सपनों की उडान में तो हम आज सेंसकर्थ में अपना एक न्यू टोपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं छंद इससे पहले हमने अलंकारों को कर लिया है अगर आपको वह पढ़ने हैं तो मैं उनका लिं यद छरम परिमानम तच चंद है अथार जहां अक्सरों की गिंती की जाती है या परिग्णन किया जाता है वह चंद है इसमें बताया गया है कि जहां पर अक्सरों या वर्णों की गिंती कर हमें एक पंक्ति का निर्मान करते हैं वह क्या कर लाएगा चंद कर लाएगा वर् रचे गएगे वाक्षे के समुहे को छंड गाते हैं इसने क्या होगा कि आपको वरण दिये जाएंगे और उनकी गिंतिकर हमें पंक्ति याँन laughs तो आप zone होता है चंद को सलोग में कितने होते हैं तो आपको समझ में आ गए होगा चंद किसे कहते जहां improvement वर्णों की गिंति कर समुर का निर्मान किया जाता है जहां वर्णों की गिंति कर एक पंक्ति का निर्मान किया जाता है चर्ण का निर्मान किया जाता है वहां क्या होगा छंद होगा तो हम आगे पढ़ेंगे छंद कितने प्रकार के होते हैं तो चंद दो प्रकार के होते हैं वेदिक चंद और लोकिक चंद वेदिक चंद कौन से होंगे जो वेदों में परियुक्त होते हैं और लोकिक चंद जो लोक में परियुक्त होते हैं हम काम में लेते हैं वो कौन से होंगे लोकिक चंद जो वेदिक चंद है वो हमारे कोर्स में नहीं है इसलिए हमें यह नहीं पढ़ना चंद कितने परकार के होते हैं दो परकार के होते हैं वेदिक और लोकिक जो वेदिक चंद है जो वेदो में परियुक्त होता है और लोकिक चंद लोक में परियुक्त होता है लेकिन वेदिक चंद हमारे सलेवस में नहीं है रीट के मे तो हम इसे नहीं पढ़ेंगे, तो हम किसको पढ़ेंगे, लोकिक छंद को, तो लोकिक छंद भी आगे कितने प्रकार का होगा, दो प्रकार का होगा, लोकिक छंद, लोक में परियुक्त होने वाले छंद को क्या कहते हैं, लोकिक छंद, लोकिक छंद कितने प्रकार का होगा, दो प्रकार का मात्रिक और वर्णिक यानि मात्रा के आधार पर और वर्णों के आधार पर तुम आपको दोनों प्रकास यह बताऊंगे कि आप मात्रा के आधार पर छंद को केसे पैचाने और वर्ण के आधार पर केसे पैचाने फिर लास्ट में आपको एक ट्रिक बताई जा इसमें आपको चंद का नाम पुछा गया है जएदा परेशान होने की आवसेक्ता नहीं है यह बहुत ही आसान है और वीडियो के अंत में मैं आपको इसकी बारे में पता दूंगी तो हम अपना टोपिक स्टार्ट करते हैं जहां से हम पढ़ रहे थे हां तो हम पढ़ रहे थे लोकिक छंद लोकिक छंद क को देखते हैं कि मात्रा अधरी चंद मात्रिक छंद होता है मात्र अधरिक छंद क्या की इस चंद मात्र यृटिक कहले नहीं होता है यह पार्ट थोड़ा थोटिकल आ लेकिन आगे हमें नियम, आगे हमें क्यूशन करने के लिए इस थोटिकल पार्ट को पढ़ना बहुत ही जुरुरी है, क्योंकि अगर हमें यह नहीं आएगा, जो छंद की जो मोल लिखता है, वो हमें नहीं पता होगी, तो हम आगे क्यूशन नहीं करपाएंगे, और आप इसे नोर्स भी बना सकते हैं, मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से लिखवाया है इसको, अगर आप नोर्स बनाना चाहें, तो यह आपके लिए परफेक्ट है, तो हम आगे देखते हैं मात्रा, मात्रा किसी कहते हैं, मात्रा, वर्णों के उच् संकेत क्या होता है? एक खड़ी रेखा, इनके संख्या कितनी होगी? पाँच, इनके संख्या कितनी होती है? पाँच, जो लगउ-शवर होता है, वो संख्या में पाँच 侯ोते हैं, और इनका खड़ी लाइन दिखाए देगी, अ, ई, यो, डी, औ, लरी, यह क्या है? नहीं होगा तो आपको समझ में आ गया लगू सवर कौन से होते हैं जिन सवरोर में एक सिकंड का समय लगता है वो कौन से होगे लगू सवरोर और इनका संकेत क्या होगा एक खड़ी रेखा इनका संकेत होगा आगे हम इस खड़ी रेखा वो काम में लेंगे इसलिए आपको य याद रखना है, तो हम आगी देखते हैं, दिर्ख सवर, पहला हमने कर लिया है, और दूसरा कुन सा है, दिर्ख, गुरू, बड़ा, या फिर द्वी मात्रिक, जिसमें दो सेकिन का समय लगता हो, वो कुन सा, वरण होंगे, द्वी मात्रिक, जैसे, आ, बड़ा, आ, ई, उ, ब आठ होंगे, आठ, इन्हें क्या कहते हैं, द्वी मात्रिक, और इनका संकेत होगा, ऐस, द्वी मात्रिक चंद का संकेत, द्वी मात्रा का संकेत क्या होगा, ऐस होगा, तो हम आगे करते हैं, अब हम मात्रिक छंद पढ़ेंगे मात्रिक छंद पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चीए कि जो मात्राएं हैं वो किस परकार से लगाते हैं हमें ये तो पता चल गए कि हैस्वर और दिरक्सवर कौन-कौन से होते हैं लेकिन इनकी मात्रे हैं, वो किस परकाल गय जती है, इनके कुछ नियम होते हैं, उन नियमों को हमें पढ़ना बहुत ही जुरूरी है तो हमारा पहला नियम है स्यूकताध दिर्गम, यानि स्यूक्त वर्णों से पूर्व वाला वरण क्या होगा? गुरू होगा स्यूक्त वर्ण कौन-कौन से हैं? अक्षा, श्रै, गय, और धै, हमारे कौन से वरण है? स्यूक्त वरण है, तो इन से पहले जो भी वरणाएगा, वो क्या हो जाएगा? दिर्ग हो जाएगा यानि कि चाहिए वो अपमें लगू ही क्यों न हो, उसमें लगू मात्रा ही क्यों न आ रहे हो, लेकिन अगर अक्षा तरग ये लास्ट उसके पीछे जोड़े हो जाएगा, तो वो पहले वाला वरण क्या हो जाएगा? दिर्ग हो जाएगा जैसे कि कक्षा तो इसमें आ की मातरा निकल रही है तीक है, इसमें आ की मात्रा ही घीक है इड़शवरन है पै क्या है यहां यहां पर पैपर कि इसके ए की मात्रा आ रहे है तो यह क्या है? लगू वरण है री भी क्या है लगू है लेकिन आगे क्या जुड़ाओ है श्रय जुड़ाओ है तो श्रय जुड़ने के कारण ये क्या हो जाएगा द्रग हो जाएगा ये क्या हो जाएगा यहां पर द्रग हो जाएगा और श्रय में ए है श्रय ए तो श्रय तो अपने आप में क्या रहेगा लगुई रहेगा और मैं क्या है मैं भी लगुई है तो इस प्रकार स्युक्त वर्णों से पुर्वे वाले वर्ण क्या हो जाते हैं गुरू हो जाते हैं फिर द्रग हो जाते हैं इसे प्रकार अपना अगला है यह यह जुड़ रहा है तो यह तो क्या है वेसे तो हम देखे त तो हम अब धे देखते हैं धे भी क्या है कि स्युक्त वर्ण है तो स्युक्त वर्ण से पहले आने वाला वर्ण क्या होगा द्रग होगा तो वी क्या मन जाएगा द्रग मन जाएगा और धा इसमें भी आ के मात्रा है तो यह भी क्या होगा द्रग होगा तो आपने इसको समझ ल मोसमें द्रग वरण जैसे की का है बड़ी की है बड़ा कू है बड़ी रीए कंवितिकम में द्रग रोटा ॥ा कि यह जो है इनने क्याहिए लगुन होता है हमें वरण आपना वरण ऊजयार है इस में लोबरर बने की मातर है मै इसा कुछ il जो तो यह पुर्ण वेंजन बनेगा तो इसमें एक तो आप में एक वेंजन है लेकिन किसे मिलकर बना है एसमें जुड़ेगा तो यह पुर्ण वेंजन बनेगा तो इसमें एक क्या होता है अपने आप में लगू होता है तो इसमें कौन सी मातर आएगी लगू की मातर आएगी अब का में क्या है द्रग आज उड़ावा है तो यहाँ पर क्या होगी बड़ी द्रग यह गुरू हो ज मात्रा आ रही है और जो छोटा हो इसमें छोटी मात्रा आ रही है आपको यह समझना बहुत ही जूरी अगर आपको यह समझ में नहीं आएगा तो आप आगे मात्रिक छंधा वो नहीं कर पाएंगे, इसमें सिंपल सा रूल है, जिसमें बड़ा सवर आ रहा है, वो बड़ा होगा, जिसमें छोटा सवर आ रहा हो, क्या होगा, एक मात्रिक होगा, जिसमें बड़ा सवर आ रहा है, तिक सवर आ रहा हो, क्या होगा, दिव मात्रिक होगा, ठीक है, स कि इसानियं है गिसानियंहीं सानूस्वार हुच युकति पर गुरू माना जाता है। सम्दानियंही। मरन्ण करONG कि अब आप देख सकते हैं युश्का ड्वकिया जाता है। रामम इस प्रकार से लिखा जाएगा अगर यह हलंद वाला मैं इसमें जुड़ेगा तो यह अपने आप में द्रग हो जाएगा इसलिए आपको बताया है कि अन्मसवार यूगत वरन क्या होते हैं द्रग होंगे यानि कि यह मैं मैं पर क्या होगी द्रग मातर आएगी यह गुरू हो जाएगा अगला हमारा चोथा हनियम है विशर विशरक समिश्रम यह विशरक यूगत वरन द्रग होते हैं जापर विशरक आएगा उससे जो पहले वाला वरन है वो क्या होगा द्रग होगा जैसी कि राम में है जैसी कि र विसरा का पूरुवा वर्ति वर्ण क्या हो जाएगा द्रग हो जाएगा और हम अगला नियम देखते हैं हमार लास्ट और अंतिम नियम है चरण का अंतिम वर्ण विकलब से गुरू या लगू होता है यानि कि जो हम आगे छंद पड़ेंगे उसमें जो लास्ट का जो पंक्त का लास्ट का वर्ण उसको हम अपने अनुसार लोग विया द्रग कर लेंगे यह नियम है जैसे कि मालो आपके कितने वर्ण आपके कुल सत्रा वर्ण बन रहे हैं कि आपके कुल ले मालो आपके कुल वर्ण बन रहे हैं सोडा अब आप देखेंगे कि सोडा पे तो पहल दो नहीं नहीं होता तो आप अपनी इच्छा के इनुसार के माली जन्द करेंगे या फिर 17 में है और क्यूशन में भी देखना होगा कि इसमें पंद्रवा वाला वरण वाला पता रखा है या फिर सत्रवे वाला ठीक है तो कि एक ये ओर्णियम कि जब भी हम छंद की मात्रह काउंट करेंगे तब हम हस जो आदे आदे वरण होते हैं ना जैसे आदास है आदा में इन को काउंटिंग नहीं करेंगे तो आम आपको बता दूँगी आगे केसे नहीं करेंगे हमारे दूसरा वरण कौन सा है हमारे दूसरा चंद कौन सा है वर्णिक चंद जिस चंद में वरण गिने जाते हैं वो कौन से चंद होते हैं वर्णिक चंद ये कितने परकार के होते हैं तीन इंदर वजर है हमने देखा कि प्रृण इस में पहले हम ने देख रहा संवरत दूसरा है अर्थ शंवरत य movies झरद को उसना होगा जिसमें पर्तेग लायन क्या हो अलग अलग हो तो यह हमारी इतने काम के नहीं और ये पुछे भी नहीं जाएंगे, हमें सिरफ मात्रिक छंद है ना, वो ज़्यादा पुछे जाएंगे, तो हम देखते हांगे, अब छंदों को श्टराट करने से पहले हमें गण के बारे में भी थुदा पता हो नचे, क्योंकि जब इनके बारे में पता होगा, तो हम अप होगी, ये आपको एक सुत्तर दिया हुआ है, हम देखते हैं किसे ये माता राज भानस अलग हमें, हमें बताएंगे कि वर्णो संख्या कितनी होगी, आठ होगी, जैसे हम काउंट करते हैं इसमें, ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और ये आठ, ये आगे ले औ गय का मतलब है लगू और गुरू वरण, ठीक है, तो ये ऐसे हमारा कौन सा गण बन जाएगा, ये गण, मैसे मगण, तैसे तगण, रैसे रगण, जैसे जगण, भैसे बगण, नैसे नगण, और सैसे शगण, तो हमारे कितनी होगे ये गण, आठ गण होगे, टोटल आठ गण होते हैं, और आपको आगे, इनके चेहन पूछ ले जाएंगे, आपको ये ये नहीं बताए जाएगा, कि ऐसा कौन सा गण है, जिसमें एक मातरा, छोटी और दो, मातरा हैं बड़ी होती है, आपको ये गण, ये गण की देखते हैं, हमें क्या होती है, कितनी मातरा होती यह गण में अब आप देख सकते हैं देशे इसमें आठ चंद आठ गणों ते आपको पता है तो हमारा पहला गण है यह गण आप पहले यह से यह को पकड़ी है ना फिर आप तीन यह गए उन्हें तीन बढ़नों तक काउंट कीजिए मात्राओं को यह में कौन सी है छोटी है तो यह गण का पहला अक्सर क्या होगा छोटा होगा लगू होगा दूसरी के है मा में कौन सी मात्रा है बड़ी मात्रा है यह द्रग है और आगे ता है वो भी क्या है द्रग है तो यह गण की क्या विश्यष्टा है गई पहला ओरन छोटा और बाकि के दो ओरन क्या होगे ब प्वादी होगी इसी परकार आगे मै такого है आम तकंड मैं को मैंको पूलु tamaane कि आगे वो पतीम सब्सक्रस्जा है कॉई powinien को कांट करूं मैं क्या है अपने में द्रक कहती है ताभर ऑर रा लगो अब लगऊ होगी इसी प्रकार हम लगण सकते ही हैं रगण को डूसरी रग थिए पहचान होंगी और एक होगी यह धूकर होगा होगी एक मात्रा को आपको चीहने बतादी कि को एक कes यह यह की मात्रा याद रखनी vaccination को है तो यह मात्रा याद ना रखे तो ये सुत्तर याद रख लें हम और इससे हम सारी निकाल लेंगे तो हम आगे देखते हैं हमारे चैर गण हो चुके हैं पांच वा गण कौन सा है हमारा पांच वा गण है जगण चटा होगा भगण और शात्वा होगा नगण और आठवा होगा सगण सहा तक हमारे गण है इस प्रकार कितने गण हो गए पूरे आठ गण हो गए आगे हम पढ़ेंगे यती यती होती है विराम यती का मतलब क्या होता है विराम चोदा वर्णों तक यती का विधान नहीं है चोदा वर्णों तो क्या नहीं होती यती नहीं होती चोदा वर्णों त को आपको याद करना बहुत ही जरूरी है वरना आपको छंद का जो मोल लिखता है वो पता नहीं चलेगे तो हमारा आपको छंद करवाती हूं अगला हमारा पहला छंद है हमारा पहला चंद होगा अनुष्टूप अनुष्टूप में कितने वरण होंगे आठ वरण होंगे परतेक लाइन में आठ वरण होंगे ओ लाइने कितने होंगी च्यार होंगी तो टोटल वरण कितने होंगे 32 होंगी यह निश्चित होगा कि इसमें परतेक जो लाइन है उसम आठ वरण होंगे, तो हमारे टोटल वरण होगे 32, इसका एक एक एकजांपल करके बताती हूं आपको, कि आप केसे पैचाने बिना मातराएं लगाए, बिना किशी जंजट के, आप केसे पैचाने के इसमें कौन सा चंद है, तो हमें क्या बताया गया है, वरण कितने होंगे, आठ होगे, तो मात्राओं का जंजटी नहीं है, हमें वर्ण गिनने हैं कि वर्ण कितने होगे, और वर्णों में एक बात आप याद रखना, जो ये ये अर्द्वरण होते हैं न, अर्द्वरण काउंटिंग नहीं की जाएगी, उनको हम गिनेंगे नहीं, ठीक हैं, तो देख करनी है और उसी साब से यह हो जाएंगे मां आपको इसे लक्षण भी बताऊंगी कि मात्राओं के अदार पर हम कैसे निकाले लेकिन यह आसान तरिका है कि आप एसे याद रखो कि अनुष्टूप छंद में कितने वरण होते हैं और अन्य अन्य चंद उन नहीं आएंगे ठीक है तो इसमें क्या है जन्नी जनम भुमिश्च है एक दो तीन च्यार पांच छे साथ और आठ जो आदा नहीं और आदा से है इसको काउंटिंग में हमें नहीं लेना तो इसमें आठ हो रहन है तो यह कौन सा चंद हो जाएगा अनुष्टूप छंद हो जा है अनुष्टूप छंद का सलो के सस्टम गुरूगे यम सर्वत्रम लगू पंचमम द्वी चत्तू स्पादययो हस्वं सतम द्रग्यों मन्यों यानि कि इसका अर्थ है जिस सलो के परतेक चरण में चठा अक्षर गुरू एवं पांचवा अक्षर लगू होता है तथा पहल हैं और तीसरे चरण में सात्वा अक्सल द्रग ताथा दूसरे ят चोते चरण में सात्वा अक्सल में अनुष्टुप जथ होता है तो आपको मात्रा लगाने के लिए उतना सारा याद करना पडेगा और वर्णों से हम एक सेकेंड में याद कर ले दे मां आपको बता देती हूं किस परकार से आपको इन मात्राओं का या फिर ये लक्षन हमें बताया गया है इसका प्रयोग हमें चंद में करना है तो किसको अनिय धान लेने की आवसिकता नहीं है हम इस लक्षन में अपने ये क्या है हमें जो नियम बताया गया है उसक तो हम count नहीं करेंगे तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7 हमें क्या बताया हुआ है सातवा अक्सर क्या होगा गुरू इसमें एक ही मात्रा आ रही है तो यह क्या है गुरू है यह जिदग है और आगे क्या हम पांचवा अक्सर लोगू होता है इसमें ही बताया गया है कि प्रतेक चरण में चठा अक्सर गुरू और पांचवा अक्सर लोगू होता है तो हमने देखा 1, 2, 3, 4, 5 और 6 में क्या आ रहा है अपना रूह आ रहा है और रूह में भी उ की मात्रा कुन सी है हैस्वा उ की मात्रा है तो हमारा ये जो लक्षण है ये श्ठिक बेठ रहा है हमारे इस सलोक में आगे हैं पहले और 3 चरण में शात्वा अक्सर द्रग पहला और ये जो 3 चरण है हम 3 चरण में देख लेते हैं, एक तो अगए है G2 इसे में बताएं कि सात्वा अक्सर द्रिग होगा द्वी एक अक्सर हो गया ये दूसरा ये तीसरा ये चोथा ये पांचवा ये चठ्था और ये शात्वा क्या बताएं कि सात्वा अक्सर क्या होगा द्रिग होगा ये है द्रग के से हैं है द्रिग के से हैं क्योंकि इसके बा प्रकार हमारी जो नियम है यह है पूरे इसमें जो लक्षन है इसमें सटी की बेटता है लेकिन इसमें आपको दो को पहले देखना पड़ेगा हम कि हमें कौन-कौन से चरण में क्या-क्या कौन-कौन से एक्सरों को देखना है तो इतना नहीं तो हमारी अंदर केपिसिटी होत तो आप तो सिधा-शिदा याद रखना कि जिस जिस छंद में आठ वरण होते हैं, जिस छंद में आठ वरण होते हैं, जिससे कि एक वरण एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ, उसमें क्या होगा? अनुष्टूप होगा. तो हम आज इतना ही पढ़ते हैं अगले तो हम अपना भी एक्यूशन करते हैं देखते हैं जो हमने पढ़ा है उस पे सटिक बेड़ता है फिन ने बेड़ता है तो हम इसमें क्या करेंगे पहले वरणों की संख्या को देखेंगे कि इसमें कितने वरण हैं तो हम मेरे साथ में आप भी गिनिए एक दो तीन चार पांट छे शाद आठ नोग दिस यारा बारा तेरा चोदा पंद्रा शोड़ा सत्रा ठारा गुनिश और विश्ट आपको यह याद रखना है कि हम आधे वरनों को नहीं गिनेंगे ठीक है तो इस में कितने वरन है विश्ट आपको यह पता हो होना चीए कि 20 का 20 वरनों का तो कोई छंद नहीं होता है 21 का और गुनिश का तो हमने एक नियम पढ़ा था कि हम अपने आवसेक्ता अनुसार जो अन्ति वरना उसको क्या कर सकते हैं लगो या फिर द्रख कर सकते हैं तो हम क्या करेंगे अब हम देखेंगे 21 पर कौन सा चंद एकिस पर आता है साठ सारंगधर जो कि हमारी option में नहीं है 21 वर्णों के चंद का नाम है त्यसं प्रण धर अर्व क 900 वरनों वाला जो चंद है उसका नाम होगा और साल दो तो हम जो अपना अंतिम वरण होगा, इसको क्या कलने गी? हमारे 20 आरे थे वरण, तो हम इसको क्या कलने गी? लगुमाल लेगे और इसका आंस्वर क्या कर देगे हम? सार्दौल विकरितम. तो इस परकार हमने देखा कि हम एक आसान सी ट्रिक से एक सेकिंड में इतने बड़े स संद इतने बड़े सलोग का आंसर निकाल सकते हैं I hope आप को इस समझ में आए अगर वीडियो अच्छा लगी तो like, share and subscribe जरूर करें धन्यवाद